तिरोजबाद में डेंगू वाइरल बुखार का कहर इतना है कि अब तक 60 लोगों की मौत हो चुकी है और आज भी सरकारी मेडिकल कॉलेज के 100 सया होस्पिटल में 400 से ज़्यादा बच्चे ही भरती हैं और जिले की बात करें तो काफी संक्या में लोग इस डेंगू वाइरल बुखार से बीमार हैं लेकिन इस डेंगू से बचाव के लिए अब लोग बकरी का दूद खरीद रहे हैं क्योंकि लोगों का मानना है कि बकरी का दूद प्लेटलेट्स बढ़ाता है इस डेंगू की लहर की मैं बकरी वालों ने भी आपदा में अवसर ढून लिया है जो बकरी का दूद 50 रुपए से 60 रुपए लीटर बिकता था आज उसकी कीमत 1500 रुपए लीटर हो गई है फिर भी लोग इसे खरीद रहे हैं आज जब हमने बकरी वालों से बात की तो उनके यहां करीब 70 से 75 बकरीयां थी और वह 150 रुपए का 100 ग्राम दूद बेच रहा था वहीं जिस खेत में बकरी घास खा रही थी वहां के ग्रामीर का कहना था कि 100 से भी अधिक लोग बकरी का दूद खरीदने आते हैं या दूद डेंगू की विमारी में काम आता है वहीं खरीदने वालों की माने तो उनका कहना है कि इस विमारी से बचने के लिए हम दूद खरीद रहे हैं लेकिन आपदा में अवसर ढूणना गलत बात है हम जिलादिकारी से निवेधन करते हैं कि जिस तरह इतना दूद महंगा बिक रहा है उसकी एक रेट ने धारत कर दी जाए जिससे दूद खरीदने में दिक्कत ना हो और वह किसी को भी मिल सके कि अभी डॉक्टर भी बता रहे हैं बकरी के दूसरे प्लेटे जल्दी उपर आ रही है तो बंगर में देट रूपे का सवराम लेकर आया हूं बकरी का दूद बड़े इस्तिती गरवड़ कर रखी है को से बेशता है किस रिटा सौर्प्या को सो ग्राम बेच दे वह को आप सई को आजये तो कज़ुक्त मिल दे जब लाए एक महीन हो गया अच्या यह दूद क्या फाइदेबंद होता रहे हैं अच्छा इसे सही हो रहे हैं इसा है क्या कितने रहा है आज 30-35 आजाता है कभी कभी देंपचास भी आजाते हैं क्या बाब एक रहा है दूद इस समय पकड़ी का देड़ से का सो ग्राम में देदे जो आज सो रोपे आए वी देदे कि अब कि अग्या कि अग्या अग्या